नमस्कार, न्यूज नेशन देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं Monu Chahal. Women's T twenty world cup 2024 की बात करें तो मैच नंबर 10 बड़ा खास होने वाला है, because यहां पर इस ग्रुप में देखेंगे तो ऑस्ट्रेलिया भी है, न्यूजीलैंड भी है, इंडिया भी है, श्रीलंका भी है और पाकिस्तान की टीम भी है। तो ऐसे में बड़ा दिलचस्प होगा ये वाला मैच, जिसमें कि New Zealand women's versus Australia women's के बीच मुकाबला होगा। और इस मैच की बात करें तो ये मुकाबला भारतीय समय अनुसार शाम सात बजकर तीस मिनट पर होगा और Sharjah में ये मैच खेला जाएगा। तो Sharjah में भाई पिच क्या कहती है, नंबर वन चीज़। नंबर टू चीज़ ये है कि ऑस्ट्रेलिया वर्सेज न्यूजीलैंड की बात करें तो दोनों की भाई पॉसिबल प्लेइंग इलेवन क्या हो सकती है उस पर भी नज़र डालेंगे, और हेड टू हेड में न्यूजीलैंड वुमेन्स कितनी आगे है उस पर भी बात करेंगे। और साथ ही साथ अगर आप फैंटेसी के दीवाने हैं भाई कैप्टन और वाइस कैप्टन इस कड़े और बड़े मैच में किसे पिक करना है उस पर भी बात करेंगे। लेकिन ये जो मैच है भाई दोनों टीमों के लिए काफ़ी खास होने वाला है और ऑस्ट्रेलिया तो ये चाहेगी भाई ये मुकाबला जीता जाए हर हाल में। ऑस्ट्रेलिया छः बार की चैंपियन है और ऐसे में वो भूल कर भी हल्के में नहीं लेना चाहेगी न्यूजीलैंड की टीम को। तो वहां पर सारी जो उम्मीदें हैं सोफी डिवाइन से होंगी। लेकिन सबसे पहले हम नजर डालते हैं भाई न्यूजीलैंड वुमेन्स की जो पॉसिबल प्लेइंग इलेवन है वो क्या हो सकती है। न्यूजीलैंड वुमेन्स संभावित प्लेइंग इलेवन पर नजर डालें तो सूजी बैट्स होंगी, जॉर्जिया प्लिम्पर होगी, इसके अलावा अमेलिया केर होंगी, सोफी डिवाइन जो कैप्टन इस टीम की, ब्रुक हॉलीडे है, मैडी ग्रीन, इसाबेला गेज जो कि विकेट कीपर इस टीम की, जैस केयर होंगी, रोजमेरी मेयर जिन्होंने चार विकेट चटकाए थे इंडिया के खिलाफ, ये इन पर कहीं ना कहीं निगाहें जरूर रहेगी, और ईडन कार्सन भी है इस टीम में। तो कुल मिलाकर अच्छा टीम है, अच्छी कॉम्बिनेशन इस टीम का, बैलेंस भी है इस टीम में और इस टीम के पास ऑलराउंडर्स अच्छे खासे हैं, लेकिन बॉलिंग इनकी सुपर हिट होने वाली है। और कहीं ना कहीं अगर आप ऑस्ट्रेलिया वुमेन्स की जो पॉसिबल प्लेइंग इलेवन अगर उस पर नजर डालेंगे तो एलिसा हीली होंगी जो कैप्टन विकेट कीपर इस टीम की है, बैथ मूनी होंगी, एलिस पेरी होंगी, इनसे बड़ी उम्मीदें रहती है, एशले गार्डनर होंगी। और यहाँ पर अगर देखें तो अनाबेल सदरलैंड भी हैं, जॉर्जिया भी हैं, और सोफी भी इस टीम में है, मैगन स्कूट होंगी, डार्सी ब्राउन होंगी। तो कहीं ना कहीं ऑस्ट्रेलिया की अगर देखें वर्सेज न्यूजीलैंड की टीम में तो न्यूजीलैंड की टीम थोड़ी स्ट्रॉन्ग नजर आती है। ऑन पेपर अगर आप देखें तो भाई थोड़ी मजबूत इसलिए नजर आती है क्योंकि इनके पास अच्छा बॉलिंग अटैक है न्यूजीलैंड का as compare to Australia, but Australia के पास बैटिंग अच्छी है, यानी कि न्यूजीलैंड की बॉलिंग वर्सेस ऑस्ट्रेलिया की बैटिंग, ये एक अच्छा कॉन्टेस्ट होगा। लेकिन भाई अगर हेड टू हेड देखेंगे दोनों टीमों को, वो भी काफी एक्साइटिंग है। अगर दोनों टीमों की बात करें तो कुल अब तक अड़तालीस मैचेस हुए हैं, जिसमें से ऑस्ट्रेलिया वुमेन्स ने छब्बीस मैचेस जीते हैं और न्यूजीलैंड ने अभी इक्कीस जीते हैं और एक मैच टाई हो गया था। तो यानी कि अगर हेड टू हेड देखें तो वहां पर हम देख रहे हैं कि भाई ऑस्ट्रेलिया का पलड़ा थोड़ा भारी नजर आता है, लेकिन एक चीज़ और बड़ी इंपॉर्टेंट है, वो है दोनों टीमों के बीच जो मुकाबला है वो Sharjah की पिच पर खेला जाएगा। तो ऐसे में Sharjah में किसको ज़्यादा मदद मिलेगी, गेंदबाजों के लिए या बल्लेबाजों के लिए, एक नजर डालते हैं Sharjah का पिच क्या कहता है। दोनों टीमों के बीच ये मुकाबला Sharjah स्टेडियम की पिच पर होना है। ये पिच बल्लेबाजों के लिए काफी अच्छी मानी जाती है, लेकिन जैसे जैसे मैच आगे बढ़ेगा स्पिनर के और अनुकूल होता जाएगा विकेट। यहाँ बाउंड्री छोटी होने की वजह से बल्लेबाजों को फायदा मिल सकता है। इस पिच पर टॉस जीतने वाली टीम पहले गेंदबाजी करना पसंद करेगी। मौसम की बात करें तो सुहाना रहेगा और तापमान 36 डिग्री सेल्सियस के आसपास रहने वाला है। यानी कि ये आपने pitch report में देखा दोस्तों, जहां पर अगर स्पिनर्स का थोड़े इफेक्टिव हो सकते हैं लेकिन बल्लेबाजों के लिए काफ़ी शूट करेगा। तो ऐसे में जो भी टीम टॉस जीतेगी I think वो पहले बैटिंग नहीं बल्कि बॉलिंग करना चाहेगी, because भाई चेज करना थोड़ा आसान हो जाता है और ये सोचेंगे कि भाई सामने वाली टीम को थोड़ा सा कम टोटल पर रोका जाए और उसके बाद आसानी के साथ चेज भी किया जाए, क्योंकि सेकंड इनिंग में बैटिंग करने के लिए थोड़ी सी और अच्छी विकेट ये हो जाएगी। वैसे अगर देखा जाए न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया ग्रुप ए में मौजूद हैं, जिसमें पाकिस्तान, भारत, श्रीलंका भी शामिल है। आईसीसी महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 की जो पॉइंट्स टेबल है उस पर नजर डालें तो न्यूजीलैंड की टीम इस वक्त नंबर वन पर है और इसके अलावा नंबर टू पर देखें तो वहां पर ऑस्ट्रेलिया की टीम। ये देखना बड़ा दिलचस्प होगा कि कौन सी टीम यहाँ बाजी मारेगी। तो मज़ा आने वाला इस टीम के ऊपर अगर हम बात करें, लेकिन जैसे मैंने आपको बताया जो दोनों टीमें हैं इनके बीच अच्छा मुकाबला होने की उम्मीद हम कर सकते हैं, क्योंकि दोनों टीमें काफ़ी स्ट्रांग हैं और ऐसे में भाई ज़्यादा जो उम्मीदें हैं वो दोनों खिलाड़ियों से रहने वाली हैं। दोस्तों अगर आप इस मैच की फैंटेसी बनाना चाहते हैं तो मेरी तो ये राय है कि आप एलिसा हिली और रोजमेरी मेयर्स को आप शामिल कर सकते हैं अपनी टीम में, कैप्टन वाइस कैप्टन पिक कर सकते हो, क्योंकि मेयर वही खिलाड़ी है जिन्होंने भारत के खिलाफ चार विकेट निकाले थे। ये मायर बड़ी खतरनाक है, जिस तरीके की गेंदबाजी ये करती है, अच्छी लाइन और लेंथ पर गेंदबाजी करती है और बल्लेबाज से बार बार सवाल पूछती है। और एलिसा हीली, हर इसको तो हर कोई जानते हैं, खतरनाक बल्लेबाज है। तो ऐसे में ये दो आप पिक कर सकते हैं, लेकिन ये मैच जो है Sharjah में होना है और सेवन थर्टी पर ये मुकाबला खेला जाएगा और इस मैच की पूरी कवरेज आपको कहां मिलेगी? ओनली ऑन न्यूज नेशन और News Nation Sports को। तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए और हमारे साथ यूं ही बने रहिए।
न्यूज नेशन अब व्हाट्सएप पर। खबरों के ताजा अपडेट के लिए न्यूज नेशन के इस क्यूआर कोड को स्कैन करें।